भारतीय संविधान में आज हम एक नए प्रकरण लोकसभा का अध्ययन करेंगे। हम जानते हैं कि भारत में द्विसदनीय व्यवस्था है, जिसमें निम्न सदन और उच्च सदन है। निम्न सदन जिसे हम लोकसभा कहते हैं और उच्च सदन जिसे हम राज्यसभा कहते हैं। लोकसभा जो कि जनता का प्रतिनिधित्व करती है, यहाँ पर जो सदस्य होते हैं उन्हें हम लोकसभा के सदस्य या मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के नाम से भी जानते हैं। ये सदस्य प्रत्यक्ष रूप से जनता द्वारा निर्वाचित होते हैं। वहीं जो राज्यसभा के सदस्य होते हैं उनका चुनाव अप्रत्यक्ष रूप से किया जाता है। जहां लोकसभा जनता का प्रतिनिधित्व करती है, वहीं राज्यसभा राज्यों का प्रतिनिधित्व करती है। आज हम लोकसभा का अध्ययन करेंगे। संघीय संसद में निम्न सदन या लोकप्रिय सदन को लोकसभा का कहा जाता है, क्योंकि इसके गठन का आधार जनसंख्या है। लोकसभा के सदस्यों का चुनाव प्रत्यक्ष रूप से वयस्क मताधिकार के द्वारा किया जाता है। भारत में आज़ादी के बाद से ही सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार की प्रणाली को अपनाया गया। भारत में प्रारंभ में यह आयु 21 वर्ष थी, लेकिन बाद में इसे घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया। भारत में वर्तमान में सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार की आयु 18 वर्ष है और 18 वर्ष से अधिक के जितने भी वयस्क होते हैं वह लोकसभा के सदस्यों का निर्वाचन करते हैं। लोकसभा के सभी जो निर्वाचन क्षेत्र हैं वो एकल सदस्य हैं, अर्थात लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्रों में से एक व्यक्ति को ही चुना जाएगा। अर्थात एक ऐसी व्यवस्था बनाई गई जिसमें देश के भूभाग को निर्वाचन क्षेत्रों में विभाजित किया गया और एकल सदस्य बनाया गया कि जब भी इनमें चुनाव हो और एक सदस्य का चुनाव यहाँ पर जनता के द्वारा किया जाए। वर्तमान में लोकसभा के सदस्यों की संख्या पाँच सौ बावन है। भारतीय संविधान द्वारा लोकसभा को राज्यसभा की तुलना में अधिक शक्ति दी गई है या उच्च शक्ति प्रदान की गई है। जब हम लोकसभा की शक्तियों की बात करते हैं तो पहली शक्ति है विधायी शक्ति, यानी कि कानून बनाने की शक्ति। संविधान के अनुसार भारतीय संसद को संघ सूची, समवर्ती सूची और अवशिष्ट विषयों पर कानून बनाने का अधिकार है, लेकिन कुछ विशेष परिस्थितियों में वह राज्य सूची के विषयों पर भी कानून का निर्माण कर सकती है। दूसरी शक्ति है वित्तीय शक्ति। हम जानते हैं कि धन से संबंधित, वित्त से संबंधित जो भी डिसीजन लिए जाते हैं वह लोकसभा के द्वारा लिए जाते हैं। जब हम लोकसभा और राज्यसभा की शक्तियों की तुलना करते हैं तो लोकसभा को राज्यसभा की तुलना में वित्तीय मामलों में अत्यधिक शक्ति प्रदान की गई है। लोकसभा में वित्त विधेयक पारित होने के बाद राज्यसभा में भेजा जाता है। राज्यसभा के लिए यह आवश्यक है कि वह वित्त विधेयक को प्राप्ति की तिथि के चौदह दिन के भीतर लोकसभा को लौटा दें। राज्यसभा विधेयक में संशोधन के लिए सुझाव दे सकती है, लेकिन इन्हें स्वीकार करना या ना करना लोकसभा की इच्छा पर निर्भर करता है। यदि चौदह दिन के भीतर राज्यसभा प्रस्ताव नहीं देती है तब भी वह प्रस्ताव पास माने जाते हैं।
कार्यपालिका पर नियंत्रण। हम जानते हैं कि भारत में संसदीय कार्यपालिका है और संसदीय कार्यपालिका में कार्यपालिका लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, अर्थात कोई भी निर्णय कार्यपालिका के द्वारा ऐसा नहीं लिया जा सकता है जो संसद में में बहुमत सिद्ध ना कर सकें, अर्थात ऐसा निर्णय यदि कार्यपालिका लेती है तो कहीं ना कहीं वह बहुमत खो सकती है और पूरे मंत्रिमंडल को इस्तीफा देना पड़ सकता है। भारतीय संविधान के द्वारा संस्थात्मक व्यवस्था की गई है, अतः संविधान के अनुसार संघीय कार्यपालिका लोकसभा यानी कि जो निम्न सदन है उसके प्रति उत्तरदायी होगी। मंत्रिमंडल केवल उसी समय तक अपने पद पर रहती है जब तक उसे निम्न सदन यानी कि लोकसभा का विश्वास प्राप्त होता है। संसद अनेक प्रकार से कार्यपालिका पर नियंत्रण रख सकती है। हम जानते हैं कि संसदीय कार्यपालिका सामूहिक उत्तरदायित्व के सिद्धांत पर काम करती है। यदि कोई मंत्री ऐसा विधेयक लाता है कि उसे लोकसभा में पास नहीं किया जा सकता है तो उस स्थिति में प्रधानमंत्री सहित पूरी कैबिनेट को इस्तीफा देना पड़ेगा। अर्थात यह स्पष्ट है कि जो कार्यपालिका है उसे लोकसभा में पूर्ण बहुमत होना चाहिए, तभी वह कार्य कर सकती है। अन्यथा की स्थिति में कार्यपालिका किसी भी विधेयक को पास नहीं करा पाएगी तो उसे तत्काल अपने पद से इस्तीफा देना पड़ेगा। संविधान संशोधन की शक्ति, हम जानते हैं कि संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में संविधान में संशोधन का कार्य संसद के द्वारा किया जाता है। भारत में संसदीय व्यवस्था में जनता को यह अधिकार नहीं है कि वह संविधान में संशोधन करें। संविधान में संशोधन की शक्ति हमने संसद को दी है। संविधान में संशोधन के संबंध में जब हम शक्तियों की बात करते हैं तो लोकसभा और राज्यसभा दोनों की स्थिति समान है। जब कभी भी संविधान में संशोधन का विधेयक संसद में आता है तो उसे लोकसभा और राज्यसभा में अलग अलग पारित होना पड़ता है। यदि यह विधेयक एक सदन में पास हो जाए और दूसरे सदन में पास ना हो तो ऐसी स्थिति में वह विधेयक गिर जाएगा और विधेयक पास नहीं हो पाएगा। संविधान संशोधन के संबंध में संयुक्त अधिवेशन का भी प्रस्ताव नहीं है, अर्थात लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य एक साथ बैठकर इस पर निर्णय नहीं ले सकते हैं। इस विधेयक को अलग अलग पारित होना पड़ता है। जब हम अन्य कार्यों की बात करते हैं तो लोकसभा और राज्यसभा मिलकर राष्ट्रपति पर महाभियोग लगा सकती है। हम जानते हैं कि राष्ट्रपति को हटाने की जो प्रक्रिया है, उसे हम महाभियोग कहते हैं। जब कभी भी राष्ट्रपति संविधान का अतिक्रमण करते हैं या संविधान के अनुसार काम नहीं करते हैं तो उन पर महाभियोग की प्रक्रिया शुरू हो सकती है और यह प्रक्रिया लोकसभा और राज्यसभा किसी भी सदन में शुरू हो सकती है। अर्थात महाभियोग की प्रक्रिया में लोकसभा और राज्यसभा की शक्ति बराबर है। उपराष्ट्रपति को उसके पद से हटाने के लिए राज्यसभा प्रस्ताव पास कर दें तो इस प्रस्ताव को लोकसभा द्वारा अनुमोदन आवश्यक होता है। अर्थात लोकसभा का अनुमोदन बहुत आवश्यक है। जब हम न्यायाधीशों को हटाने की बात करते हैं तो न्यायाधीशों को हटाने की प्रक्रिया भी ठीक उसी प्रकार होती है जिस प्रकार राष्ट्रपति को हटाया जाता है।
लोकसभा और राज्यसभा मिलकर सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों को हटा सकती है, उसका प्रस्ताव पास कर सकती है। इसके लिए विशेष बहुमत की आवश्यकता होती है। राष्ट्रपति द्वारा संकट काल की घोषणा जब की जाती है, हम जानते हैं कि भारतीय संविधान में राष्ट्रपति को अनुच्छेद तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और 360 के तहत आपातकाल की शक्तियाँ दी गई हैं। जब राष्ट्रपति को ये शक्तियाँ दी गई हैं तो उसके बाद इनका अनुमोदन या संसद से भी इसकी स्वीकृति लेनी पड़ती है और संसद में जब संकट काल की स्थिति होती है तो उसे एक माह के अंतर्गत संसद में स्वीकृति मिलनी चाहिए, अन्यथा की स्थिति में उसे रद्द कर दिया जा सकता है। आज के इस प्रकरण में हमने लोकसभा की शक्तियों का अध्ययन किया है, यानी कि भारत की जो संसदीय व्यवस्था है उसमें संसद किस प्रकार से देश के नीति निर्माता की तरह काम करती है और जनता के हितों में आवश्यक निर्णय लेती है, उन पर हमने चर्चा की। आज के प्रकरण के अभ्यास प्रश्न है। पहला प्रश्न है, भारतीय संसद द्वारा लोकसभा को दी गई शक्तियों का वर्णन कीजिए। दूसरा प्रश्न है, भारतीय संसद के निम्न सदन लोकसभा पर संक्षिप्त लेख लिखिए। आज के प्रकरण में इतना ही, धन्यवाद।